आज का टॉपिक है building drawing और आज हम जानेंगे कि plan, section और elevation में क्या डिफरेंस होता है। तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल Kivip Tech Civil Engineering में। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आपको सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। इसके अलावा Civil Engineering के ऐसे बहुत से कंफ्यूजन वाले टॉपिक है और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसे मैंने ऑलरेडी कवर कर दिया है, जरूर देख लीजिएगा। सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और साथ में हमारा नया चैनल Cool Civil को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ Civil Engineering से रिलेटेड मैं शॉर्ट वीडियोस डालता रहता हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे elevation की। Elevation क्या होता है? A view of a building seen from one side. इसका मतलब यह है किसी बिल्डिंग या किसी भी स्ट्रक्चर को आप किसी भी साइड से जब देखते हैं तो वो कहलाता है elevation. मतलब कोई बिल्डिंग है उसे आप फ्रंट से देखेंगे या बैक से देखेंगे या फिर साइड से देखेंगे तो जैसा भी स्ट्रक्चर दिखाई देगा उसे बोलेंगे उस स्ट्रक्चर का elevation. इमेज में आप देख के समझ सकते हैं कि एक बिल्डिंग का ये क्या है, elevation. स्ट्रक्चर बनाने के बाद वह सामने अथवा पीछे से कैसे दिखेगी यही पता चलता है आपके elevation में। Elevation कई प्रकार के होते हैं, जैसे फ्रंट elevation, अगर आप फ्रंट से देख रहे हैं किसी भी स्ट्रक्चर को, साइड elevation अगर आप साइड से देख रहे हैं तो जैसा दिखेगा वो कहलाएगा साइड elevation, और रियर और बैक elevation. साफ सीधी बात इतनी है कि elevation का मतलब होता है किसी भी स्ट्रक्चर को जैसा वो है उसी तरीके से आप उसे फ्रंट से या बैक से, अगवाड़े या पिछवाड़े से बिल्कुल वैसे ही देखेंगे, जो भी आपको दिखाई देगा वो कहलाएगा elevation. नेक्स्ट है plan. Plan क्या होता है? A plan is a bird eye view of a space. अब इसका मतलब ये है कि चिड़िया की आंखों से देखा गया। चिड़िया की आंखों से मतलब क्या, चिड़िया नीचे से तो देखेगी नहीं, चिड़िया कहाँ उड़ती है, ऊपर उड़ती है। बर्ड क्या आसमान में उड़ती है, तो ऊपर से देखेंगे। यानी कोई भी स्ट्रक्चर आपके ऊपर से कैसे दिख रहा है, चाहे वो आपका टेरेस फ्लोर हो, ग्राउंड फ्लोर हो, फर्स्ट फ्लोर हो, मतलब कोई सा भी फ्लोर हो, जब आपको टॉप व्यू से आपके उस स्ट्रक्चर की डिटेलिंग प्राप्त होती है तो उसे बोलते हैं plan. Plan shows horizontal distances. आपके plan में सभी हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को शो किया जाता है, चाहे वो लंबाई हो या चौड़ाई हो, जैसा कि आपको इमेज में दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पर सारी डायमेंशन है जितनी भी हॉरिजॉन्टल है। और इसी वजह से जब आप कोई ड्राइंग बनाते हैं, ठीक है, जब आप फील्ड वर्क करते हैं, तो सबसे जो जरूरी होता है वो होता है आपका plan, ठीक है। Section और elevation तो बाद में आता है, लेकिन सबसे पहले वहां पर मांग उठती है plan की, क्योंकि plan में आपको पता चल जाता है जो स्ट्रक्चर बन रहा है उसके अंदर क्या-क्या बनना है, कितनी लंबाई कितनी चौड़ाई का हमें एरिया लेना है, तो सब कुछ आपको plan में पता चल जाता है। तो इसके बाद हम स्टार्ट करते हैं फिर अपना section और elevation देखना। लेकिन सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट होता है किसी भी स्ट्रक्चर को बनाने से पहले, वो होता है उसका plan. आपने सुना होगा कि किसी भी स्ट्रक्चर को बनाने से पहले या कोई भी काम करने से पहले एक plan बनाना चाहिए। तो ये वही plan है, ठीक है, जिससे आपको पता चल पाए कि एक्चुअली में आप कर क्या रहे हैं, कितना आपको करना है, कहां कहां क्या क्या करना है, ठीक है। तो ये सभी आपको पता चलता है plan में। और plan को हम ground floor plan, first floor plan और ऐसे ही कई टाइप्स में हम इसे डिवाइड कर सकते हैं। नेक्स्ट है section.
section क्या होता है? A view of a structure as through it had been sliced in half or cut along another imaginary plane. यानी कि किसी भी स्ट्रक्चर को यदि आधे से या किसी भी इमेजिनरी प्लेन से काटकर उसे देखा जाए तो वो कहलाएगा उसका section. स्ट्रक्चर को वर्टिकली काटकर फ्रंट से देखने पर जो हमें व्यू दिखाई देता है उसे हम बोलते हैं उस स्ट्रक्चर का section. जैसा कि आपको इमेज में दिखाई दे रहा है, ये एक टैंक का plan है, ठीक है। यहाँ पर जो ये पॉइंट है जहाँ पर ए लिखा हुआ है और यहाँ पर ये लाइन जा रही है, इसे हमने क्या करा, यहाँ से काटा, एक इमेजिनरी प्लेन से इसे काट कर हम देख रहे हैं किस साइड में, इस साइड से, तो हमें ये स्ट्रक्चर दिखाई देगा, यानी इसका section ये है। Section शोज वर्टिकल डिस्टेंसेस। आपके section में सभी वर्टिकल डिस्टेंस को शो किया जाता है। जैसे कि अभी आपने देखा था कि जो plan होता है, plan में आपका हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को शो किया जाता है, तो वैसे ही section में आपका वर्टिकल डिस्टेंसेस को शो किया जाता है। और जैसा कि आप इमेज में भी देख सकते हैं कि जो ये टैंक है, इसका जो plan है, इसमें सभी हॉरिजॉन्टल डिस्टेंसेस शो किए गए हैं और section में सभी वर्टिकल डिस्टेंसेस। आई होप अब आपको समझ में आ गया होगा कि section क्या होता है। चलिए अब मैं आपको एक बार plan, section और elevation को आसान भाषा में आपको रिवाइज करा देता हूं। देखिए अगर हम बात करें आसान भाषा में तो यहां पर देखिए ये क्या है, एक संतरा यानी कि ऑरेंज, ठीक है। अगर आप इस ऑरेंज को टॉप से देखेंगे तो ये कहलाएगा इस ऑरेंज का plan, और अगर आप इस ऑरेंज को साइड से देखेंगे, सामने से देखेंगे तो ये कहलाएगा आपका elevation, और अगर आप इस संतरे को काट कर अंदर देखेंगे तो ये कहलाएगा आपका section. तो आई होप अब आपको आसानी से समझ में आ गया होगा कि क्या डिफरेंस है elevation, section एंड plan में। दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। आई होप अब आपको समझ में आ गया होगा कि plan, section और elevation में क्या डिफरेंस है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आपको सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहे। और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे मुझे सपोर्ट मिल पाए और मैं ऐसी वीडियोस आपके लिए लाता रहूँ। और साथ में हमारा जो नया चैनल है Cool Civil, उसे भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ भी मैं Civil Engineering से रिलेटेड शॉर्ट वीडियोस डालता रहता हूँ। चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.